दोस्तों, आज जो है फिर से हम एक लेकर आए हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो जहां पर आपको गार्डनिंग के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलेगी। साथ में हम Green net के बारे में, liquid fertilizer के बारे में भी बात करेंगे और तो और एक ऐसे superfood की हार्वेस्टिंग करेंगे जिसको कि हमारे नानी दादी तो बहुत जानती थी, लेकिन आजकल के मॉडर्न समय वाले लोग कम जानते हैं और उसको जो है जनवाने के लिए उसका नाम दे दिया है superfood. वो दोस्तों कोई और नहीं बल्कि हमारी वही पुरानी chaulai है जिसको कि लाल साग, लाल भाजी, amaranthus के भी नाम से जानते हैं। वो दोस्तों ये है, बहुत ही खाने में फ़ायदेमंद है। जैसे हम लोग की पालक मेथी की सब्ज़ी बनती है सेम ढंग से इसको भी वैसे ही बनाया जाता है, लेकिन इसके बेनिफिट तो बहुत हैं, हेल्थ बेनिफिट तो बहुत ज़्यादा है, उसके बारे में हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो ये मैंने जो था लगाया तो इसको फरवरी में था, ये देखिए इसमें बीज भी बन रहा है, लेकिन आप इसको लगाना चाहते हो तो बस ये ध्यान रखिएगा बरसात का सीज़न छोड़ दीजिए और एक्सट्रीम सर्दी यानी दिसंबर का महीना और एक्सट्रीम गर्मी यानी कि मई जून का महीना छोड़ करके पूरे साल इसको आप लगा सकते हो, बहुत ही आसानी से हो जाता है। वैसे मैंने इसके टाइम टू टाइम इसके अपडेट्स भी आपके संग शेयर करे हैं, तो अगर आप नहीं जानते हो तो थोड़ा बहुत हम शॉर्ट में जानकारी भी दे देते हैं। तो इसको तो दोस्तों मैंने जो था वैसी ग्रो बैग में बड़े वाले में, जिसमें कि नीचे गार्डन वेस्ट भरा हुआ है, ऊपर जो है मेरी जो पुरानी यूज़ करी हुई मिट्टी रहती है उसी में मैंने जो था गोबर खाद वगैरह थोड़ी बहुत मात्रा में कह दें ट्वेंटी परसेंट मिला करके मिट्टी को रेस्ट में छोड़ दिया था हफ्ता भर के लिए। फिर बीज डाल दिए थे। बीज जो थे चार पाँच दिन में आराम से जर्मिनेट हो जाते हैं। ये हम आपको बता रहे हैं फरवरी शुरुआत की। वैसे तो कोई भी भाजी आप लगाओ पाँच छः इंच की हो जाए तो उसकी हार्वेस्टिंग कर, करना शुरू करिए, क्योंकि जितनी जल्दी आप उसकी हार्वेस्टिंग करोगे उतनी जल्द उतना ज़्यादा बार आप उसकी हार्वेस्टिंग कर सकते हो। अब मेरी तो देखिए बहुत ज़्यादा मैच्योर हो गई है, किसी कारणवश हम नहीं हार्वेस्टिंग कर पाए हैं। तो ये ध्यान रखिएगा भाजी की अगर आप ज़्यादा हार्वेस्टिंग चाहते हो तो उसको जब ग्रो करने लगे तो जल्दी जल्दी हार्वेस्टिंग करिएगा। तो हमारे यहाँ पर देखिए सनलाइट तो देखिए पूरी छत में आती, पूरे दिन की रहती है। आप अगर लगाना चाहते हो तो उसको ये ध्यान रखिएगा तीन चार घंटे की भी सनलाइट मिलती है, लेकिन डायरेक्ट मिलती है तो ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। तो इसको जो है आप आराम से ग्रो कर सकते हो। अब यहाँ वाली हरी भाजी है, इसको भी हार्वेस्ट कर लेते हैं। और इसको जो है आप दाल, जो मूंग की दाल, उड़द की दाल होती है, उसमें भी कुक कर सकते हो। जैसे सेम आप पालक वगैरह कुक करते हो ना, वैसे भी कर सकते हो, और नहीं तो आलू डाल करके पालक मेथी की सब्ज़ी बनती है, वैसे ही आप इसको भी बना लीजिए। हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा हैं इसके। अच्छा, ये ध्यान रखिएगा कि इसको जो है बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हम लोग के यहाँ इसमें लगा रहता है ये गमले ग्रो बैग में, तो बस इतना मॉइस्चर हल्का सा बना रहे। लेकिन अगर आप पानी कहीं बार बार इसमें ऐसे भरा है और फिर आपने भर दिया तो ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और इसमें मैंने कोई भी liquid fertilizer नहीं डाला है। जो पहली बार मैंने वीडियो बनाया था इसका, इसका soilmix का, इस बड़े वाले ग्रो बैग का, तो जो उसमें खाद वगैरह पड़ी थी उसी से ये लाल भाजी ग्रो हो रही है। इसमें मेरे ना लौकी भी लगी हुई है, तो जो लौकी उस साइड लगी है तो वो तो तेज़ी से ग्रो हो रही है, लेकिन लाल जो भाजी के बीच में, chaulai के बीच में जो लौकी के छोटे छोटे पौधे हैं वो दब रहे हैं। तो मैंने सोचा इनको फटाफट हार्वेस्ट करके उनसे ले लें, फिर हटा दें इसको, और ताकि लौकी जो है मेरी ग्रो हो। मेनली ग्रो बैग, इस ग्रो बैग में मैं लौकी ही ग्रो करना चाहती थी, लेकिन वही था कि स्पेस खाली थी उस समय, लौकी के बीज नहीं थे मेरे पास, तो मैंने जो था ये chaulai डाल दिया था। मैं भी जो हूँ टेरेस में गार्डनिंग करती हूँ तो अपने सब जो, जो मेरे पास जो भी चीज़ें होती हैं उसका मैं पूरा इस्तेमाल करती हूँ। हार्वेस्टिंग के बाद अब मैं क्या करूँगी वो भी आपके संग शेयर करेंगे। ये देखिए इतनी सारी मेरी ये भाजी हो गई है, ये देख रहे हैं कितनी सारी हो गई है। तो अब ये है कई दिन ये खाई मतलब कुक होगी हमारी, और ये अभी लगी है, ये पाँच छः दिन में ही देखिएगा बड़ी हो जाएगी। तो मैं एक दो बार और दो बार तो शायद मैं हार्वेस्ट कर लूँ, क्योंकि अभी भी बहुत सारे बीज जर्मिनेट हो रहे हैं। अच्छा, इन सब में कई बार जो होता है ना, ये स्पाइडर माइट्स वगैरह भी लग जाते हैं, तो इनका ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमको जो है अभी किनारे की तरफ एक आध स्पाइडर माइट्स दिखे हैं। वैसे ये वाला जो सीज़न होता है मार्च अप्रैल, इसमें कई बार अगर आपने चूक गए, पुराने प्लांट हो गए आपके, तो स्पाइडर माइट्स वगैरह लग जाते हैं। तो ये देखिए मैं कितनी खुशी दिख रही है, अपने हाथ से बोई सब्जी, अपने हाथ से गार्डनिंग करके जब सब्जी पाते हैं तो उसका मज़ा ही निराला होता है। अब यहाँ पर मैं लेकर आ गई हूँ, कंपोस्ट लेकर आए हैं। ये कंपोस्ट किचन कंपोस्ट नहीं है, वर्मी कंपोस्ट है। इसको मैं डाल दे रही हूँ, पाँच छः मुट्ठी मैं डाल दे रही हूँ। पाँच छः मुट्ठी का मतलब है कि एक किलो से थोड़ा कम ही समझ लीजिए, इतना मैं डाल दे रही हूँ, क्योंकि ये ग्रो बैग काफ़ी बड़ा है और इसमें जो लौकी के भी चार तो लौकी के लगे हैं, एक बगल में तरोई शायद है, वो अपने आप ही निकल आया, बहुत छोटा सा है, तो उसको भी मैं ग्रो होने दे रही हूँ। पता नहीं आगे कितने क्या जिंदा <laughs> कितने रहते हैं, कितने ख़त्म हो जाते हैं। Green net की बात करें दोस्तों, तो अभी मेरे टेरेस में Green net नहीं लगा है। वो इसलिए नहीं लग रहा है क्योंकि हमारे यहाँ कंस्ट्रक्शन का थोड़ा काम चल रहा है, तो Green net लगा देंगे दिक्कत हो जाएगी।
इसके बाद जो है पौधों को भरपेट अभी पानी पिला दे रहे हैं, क्योंकि नीचे खाद डाली हुई है। धूप आजकल बहुत तेज़ होने लगी है। अगर हम ऐसे ही ऊपर ही वर्मी कंपोस्ट छोड़ देंगे तो सब सूख जाएगी। और जब वर्मी कंपोस्ट बिल्कुल सूख जाती है ना दोस्तों, तो उसके जो उसमें माइक्रोब्स रहते हैं ना, वो भी ख़त्म हो जाते हैं। और ये सब जो हम लोग की प्लांट की अच्छी ग्रोथ होती है, ये सब ये सब माइक्रोबियल एक्टिविटी है। माइक्रोबी खा पी करके सब कुछ डिकम्पोज करते हैं, वो मेरे प्लांट्स लेते हैं। तो इसलिए खाद अगर दीजिएगा थोड़ी बहुत मात्रा में पानी ज़रूर डाल दीजिएगा। मेरे किसी फ्रेंड ने पूछा था कि क्या Green net लगाना बहुत ज़रूरी है? तो फ्रेंड्स, अगर देखिए आपके टेरेस में या जहाँ भी बगिया है वहाँ पर दिन भर की सनलाइट लगती है तो थोड़ा ज़रूरी हो जाता है। और जो मेन दिन की 11 बजे से लेकर के 3 बजे की धूप होती है वो बहुत तेज़ होती है। तो अगर आपके प्लांट्स बर्दाश्त कर सकते हैं उसको तो कोई ज़रूरी नहीं है Green net लगाना। लेकिन कई बार सीजनल प्लांट्स अभी तो देखिए चल जाते हैं, लेकिन जब मई जून की गर्मी पड़ती है तो उसमें वो झुलस जाते हैं। अगर आपको ये चीज़ बर्दाश्त है तो कोई बात नहीं, आप चलते रहने दीजिए ऐसे ही। और अगर आप थोड़े से सेंसिटिव गार्डनर हैं और दिन भर की सनलाइट आती है तो कोशिश करिए Green net लगा लीजिए। Green net नहीं लगा सकते हैं तो बड़ी बेड की चादर वगैरह ले करके भी थोड़ी बहुत आड़ या छाँव प्लांट्स को दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं liquid fertilizer की कि कौन सा आप यूज़ कर सकते हो, कब तक कर सकते हो। तो यहाँ पर आप गोबर खाद का और सरसों की खली का दोनों ही का ही liquid fertilizer यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। मैंने ऑलरेडी पहले भी वीडियो शेयर करे हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर सरसों की खली का liquid fertilizer यूज़ करते हो तो जो है आप उसमें पानी पहले जितनी आप सर्दियों में जितने भी मात्रा में मिलाते थे उसका डबल मिलाइएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अप्रैल में ही यूज़ करिएगा, मई में मत यूज़ करिएगा। मई जून कोई liquid fertilizer कुछ मत यूज़ करिएगा, प्लांट को ऐसे ही ग्रो होने दीजिएगा। एक कमेंट मेरे पास आया था जो गोबर खाद के उपले होते हैं उनके, उनसे रिलेटेड, तो उन्होंने पूछा था क्या हम इनको बार बार यूज़ कर सकते हैं? तो यस, आप बिल्कुल बार बार यूज़ कर सकते हो उसको। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब हम लोग उपलों का liquid fertilizer बनाते हैं तो पहली बार उसमें जितने पोषक तत्व निकल कर आते हैं, फिर दोबारा यूज़ करोगे तो उसकी मात्रा कम हो जाएगी, तीन बार करोगे तो और हो जाएगी। तो मैक्सिमम उसका जो है कंसंट्रेशन, जो न्यूट्रिएंट ज़्यादा रहते हैं वो पहली बार दूसरी बार में ज़्यादा रहते हैं, तीसरी चौथी बार में कम रहते हैं। तो ये है कि अगर आप पानी भी नहीं मिलाओगे तब भी वो काम करेगा। तीन चार बार यूज़ करने के बाद आप उन उपलों के छोटे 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 टुकड़े करके अपने किसी भी प्लांट वगैरह के चारों आसपास डाल सकते हो या मिट्टी में डाल के डिकम्पोज कर दो कर दो, कोई नुकसान नहीं होगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।